आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question में बोला है कि area of the region x comma y जहाँ पे mod x less than equal to mod y है and x square plus y square जो है less than equal to one है, इसका एरिया क्या होगा ये हमसे पूछा गया है। पहला हमारा है mod x less than equal to mod y, ठीक है। सो ये हमारा क्या कहलाता है, so mod x equal to mod y less than equal to mod y, इसको अपन टू पार्ट में ओपन कर सकते हैं। पहला पार्ट यहाँ पे x लिखेंगे less than equal to mod y बन जाए। सो ये हमारा कब बनेगा, जब x का वैल्यू क्या होगा ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। दूसरा part minus x less than equal to mod of y लिख दें, ये कब बनेगा, जब x हमारा क्या हो लेस देन जीरो हो जाए, नेगेटिव बन जाए। सो ये दो पार्ट में अपन ओपन कर सकते हैं। अब इसको अपन ग्राफ से ड्रॉ कर लेते हैं। सो ये हमारा क्या है, कोऑर्डिनेट एक्सिस अपन एज्यूम कर लें। सो यहाँ पे अपन देखें तो ये हमारा क्या है एक्स एक्सिस और ये हमारा हो जाएगा वाई एक्सिस। अब यहाँ पे सबसे पहले हमारा जो ग्राफ है x equal, x equal to mod y का अगर ग्राफ ड्रॉ करें तो x इक्वल टू जो मॉड वाई होता है ग्राफ वो हमारा कुछ ऐसा होता है, ये हमें पता है, ठीक है। सो ये किसका ग्राफ होता है, x is equal to mod y का। इसको अपन यहाँ पे ड्रॉ कर, ठीक है। सो ये हमने ड्रॉ कर लिया, लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया है कि x जो है वो हमारा छोटा हो मॉड ऑफ y से, तो x का वैल्यू छोटा मॉड ऑफ y से है, यानी कि ये रीजन होगा जहाँ पे y हमारा बड़ा होगा बेसिकली अपन बोले तो, ठीक है। सो मॉड ऑफ y बड़ा है, ये रीजन हमारा टोटल हो गया कवर, ओके। सो ये रीजन कवर हो गया। और दूसरा हम देखें तो यहाँ पे जो रीजन कवर होगा मॉड ऑफ वाई का मतलब क्या, यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगा, पॉजिटिव वैल्यू जो एक्स से यहाँ पे भी बड़ा है हमारा, ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं ये रीजन। सो ये दोनों रीजन कवर हो गया। अब यहाँ पे बात करते हैं माइनस, जब हमारा x जो है वो नेगेटिव में है तो उसके लिए हमारा क्या है minus x less than equal to mod of y है, तो उसका ग्राफ जो होगा वो कुछ इस टाइप में होगा, अपन देख सकते हैं। अगर इक्वलिटी का साइन एज्यूम करके बनाए तो वो ग्राफ हमारा कुछ ऐसा होगा, ठीक है। सो अब ये ग्राफ में क्या बोला गया है कि माइनस एक्स का जो वैल्यू है, यानी कि ये साइड में अपन कोई भी वैल्यू रखेंगे माइनस वन माइनस टू जो भी रखेंगे, वो हमारा क्या हो जाए लेस देन हो जाए किससे, मॉड ऑफ वाई से, यानी कि हमारा ये रीजन कवर हो रहा होगा, ठीक है। अपन देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पे मॉड ऑफ वाई का वैल्यू बड़ा हो जा रहा है, ठीक है। सो ये हमारा क्या है वैल्यू बड़ा है। अपन एक्स के वैल्यू के लिए अपन देख सकते हैं वाई का ज़्यादा वैल्यू आ रहा है, मान लो यहाँ पे अगर माइनस वन होगा तो यहाँ पे टू आ रहा होगा, ऐसा कुछ है, ठीक है। सो यहाँ से हम देख सकते हैं कि ये जो पॉइंट है, ठीक है, यानी कि ये रीजन अपन कौन सा रीजन बात कर रहे हैं, ये लाइन पे रीजन नहीं बात कर रहे, लाइन के अंदर वाला रीजन इस पे बात कर रहे हैं। सो ये हमारा टू बन रहा, माइनस टू बन रहा सॉरी, और ये माइनस वन बन रहा। लाइन पे तो माइनस वन माइनस वन ही बनता, लेकिन ये हमारा माइनस टू बन जा रहा, इसलिए ये रीजन हमने कवर किया है। सो ये रीजन हमारा टोटली कवर हो गया। तो अपन बोल सकते हैं यहाँ दोनों पार्ट में रीजन जो कवर हो रहा है वो हमारा एक तो ये रीजन और ये अपसाइड में ये रीजन कवर हो रहा है, ठीक है।
सो, अब क्या बोला गया है यहाँ पे कि सेकेंड जो है वो हमारा क्या है यहाँ पे x square plus y square less than equal to one. अगर इक्वल टू वन लेके बनाए तो वो सर्कल है जिसका हमारा रेडियस क्या है, सो रेडियस यहाँ पे वन यूनिट है। तो अपन और सेंटर जीरो जीरो है, ओरिजिन है। सो अपन यहाँ पे सर्कल को अपन ड्रॉ करें, सो सर्कल हमारा कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, ये हमारा सर्कल बन गया। अब इसमें क्या बोला गया है कि हमारा जो x square plus y square का वैल्यू है वो वन से छोटा होना चाहिए। सो वन से छोटा का मतलब क्या हो गया, पहले यहाँ पे देखिए तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट जो है यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो कॉमा वन, ठीक है, जीरो कॉमा वन बन गया, ये बन गया वन कॉमा जीरो और ये बन गया माइनस वन कॉमा जीरो, ठीक है। फिर यहाँ पे हमारा क्या आ गया, so zero comma minus one. अब यहाँ पे अपन जीरो जीरो को सेटिस्फाई करवाए ओरिजिन को तो क्या हो जाएगा, जीरो से बड़ा वन है, बिल्कुल है, इसलिए ये ट्रू आ गया। तो ओरिजिन के साइड वाला जो रीजन है वो कवर होगा। सो यहाँ पे ओरिजिन के साइड वाला रीजन यानी कि ये टोटल इनसाइड द सर्कल हमारा ये रीजन कवर हो रहा। अब दोनों में इंटरसेक्शन पार्ट अपन देखेंगे तो दोनों में जो इंटरसेक्शन पार्ट है वो हमारा क्या है, यही वाला रीजन है। कौन सा रीजन, सो ये रीजन, ठीक है, ये रीजन हमारा इंटरसेक्शन वाला पार्ट आ रहा है दोनों में, ठीक है। सो एक तो ये रीजन हो गया और नीचे सिमिलर टू अपसाइड जो है यानी ऊपर वाला रीजन वही हमारा नीचे वाला रीजन है। सो ये दो रीजन का हमारा क्या निकालना है वैल्यू। तो अब यहाँ से अपन देख सकते हैं बेसिकली ये हमारा y is equal to x का लाइन है। तो अपन क्या करेंगे, एक पार्ट का यहाँ पे आंसर निकाल लेते हैं, यानी कि इस पार्ट का, और इसको फोर से अगर मल्टीप्लाई कर दे तो यहाँ पे सेम पार्ट यही है और सेम पार्ट ये चार पार्ट है बेसिकली। तो एक पार्ट को अपन निकाल लेते हैं और एक पार्ट को निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, तो बेसिकली ये y is equal to x का लाइन है, तो यहाँ पे अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में इस सर्कल का जो एरिया है वो अपन निकाल ले, उसको टू से डिवाइड कर दे तो ये पार्ट का एरिया मिल जाएगा। सो अपन क्या बोल रहे हैं, जो एरिया होगा वो हमारा क्या होगा, सो एरिया अपन किस में निकाल रहे हैं, सबसे पहले फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में अपन एरिया देखें तो वो क्या बन जाएगा, so pi r square divide by four बन जाएगा, ठीक है। So pi r square by four जो है वो हमारा क्या होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट का एरिया, लेकिन उसको टू से डिवाइड कर देते हैं तो हमारा जो कलर पार्ट है वो निकल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली आ जाएगा pi r square by eight. अब पाई आर का वैल्यू हमारा क्या है, वन है, सो वन का स्क्वायर डिवाइड बाई एट, तो ये बन गया हमारा पाई अपॉन एट, ठीक है। सो ये हमारा क्या आ गया, पाई अपॉन एट, इसको फोर टाइम से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, so pi upon eight into four, ये हमारा रिक्वायर्ड एरिया आ जाएगा, ठीक है। इसको अपन बोलेंगे रिक्वायर्ड एरिया, ठीक है। सो रिक्वायर्ड एरिया क्या आ जाएगा यहाँ से, so pi upon two, so pi upon two square unit हमारा क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का answer pi upon two square unit, option three. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।